चिल्ड्रन, अभी हम देखेंगे व्यंजन ट लिखते कैसे है। व्यंजन ट कैसे लिखते हैं वो देखने से पहले हम पहले इसके पहले जो लाइन सीखी है उसको बोलते हैं च वर्ग, च की लाइन। वो पांचों व्यंजन कैसे लिखते हैं उसकी एक बार प्रैक्टिस करते हैं, फिर हम देखेंगे व्यंजन ट कैसे लिखते हैं। बच्चों, उसके लिए आपको my skill book, my skill book का शॉर्ट फॉर्म है एम एस बी बुक लेनी है। फिर आप page number three three thirty three खोलोगे। पेज नंबर थर्टी थ्री पे लेफ्ट साइड में आप डेट लिखोगे fourteen dot seven dot twenty. This is the date, then month and the year. Yes, then first you will trace the first line. च, you will say and write. Yes, च से चम्मच, छ से छाता। Whenever you write, teacher has shown so many pictures for all vyanjans. So you whatever you remember, you have to keep on saying while writing. Yes, छ से छाता, छ से छापा, छ से छात्र, छ से छात्रा, ज से जहाज, ज से जलेबी, झ से झाड़, झ से झुमके एंड य, य खाली है, वो व्यंजन है परंतु उसको मात्रा की तरह यूज किए जा यूज करते हैं। वापस लिखोगे च, छ, ज, झ, य। बच्चों, आपको पहले पूरा च फिर छ वैसे नहीं लिखना है। जब भी पूरी एक लाइन लर्न हो जाए, पूरी एक लाइन लिखने को आ जाए, उसके बाद में आपको ऐसे लाइन से लिखना है। च, छ, ज, झ, य। इससे क्या होगा, आपको जब भी पूरा कटुश्र आ जाएगा तो आपको उसका सीक्वेंस याद रहेगा। ओके, सो आप लाइन से लिखोगे। यस, अभी देखते हैं व्यंजन ट कैसे लिखते हैं। व्यंजन ट लिखने के लिए आप पहले page number three seven thirty seven खोलोगे। वो पेज पे आप इधर ये लेफ्ट साइड कॉर्नर में डेट लिखोगे fourteen dot seven dot twenty. ट लिखना बहुत ही आसान है। ट से क्या होता है, टमाटर, ट से टपाली, इधर आपको पोस्टमैन भी बोलते हैं उसको, है ना। सो इधर आप स्टैंडिंग लाइन बनाओगे, फर्स्ट लाइन से दूसरी लाइन तक, पहली लाइन से दूसरी लाइन तक छोटा सा स्टैंडिंग लाइन बनाओगे। ओके, चलो और एक बार बनाएंगे। पहली लाइन से दूसरी लाइन तक एक छोटा सा सीधा लाइन बनाया। उसके बाद में इधर छोटा सा स्मॉल सी लिखते हैं, सी फॉर कैट लिखते हो ना आप, छोटा वाला स्मॉल लेटर्स, वो ही लिखना है। वापस एक बार लिखेंगे।
पहली लाइन से दूसरी लाइन तक सीधा line, small standing line, then small C जो तीसरी लाइन को टच करेगा और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना ना भूले। बच्चों, आपको ये पूरा ट्रेसिंग करना है। एक बार ट्रेसिंग करके अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद में आप विदाउट डॉट्स लिखोगे। पहली लाइन से दूसरी लाइन तक स्टैंडिंग लाइन एंड दूसरी लाइन से तीसरी लाइन तक छोटा सी, उसको टच करना है, उस लाइन के बाहर नहीं जाना है। और sleeping line on the first line, ट। अगेन फर्स्ट लाइन से सेकंड लाइन, पहली लाइन से दूसरी लाइन तक सीधा line, then small C and then sleeping line, ट। बच्चों, मुझे आशा है आपको Vyanjan ट कैसे लिखना है और च टू य, च वर्ग की जो लाइन है वो साथ में कैसे लिखनी है वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।